साथियों, Inkscape एक Vector Graphic Open Source Software है, जिसके इस्तमाल से हम विशय से संबंदित आकरती बना सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि Inkscape से विशय से संबंदित आकरती कैसे बना सकते हैं। तो चलिए इसकी सुरुवात करते हैं। सबसे पहले हम Google Chrome को ओपन करेंगे। Google Chrome ओपन करने के बाद हम उसमें Inkscape डाउनलोड लिखेंगे और इंटर करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि बहुत सी लिस्टिंग इस पेज पर दिखाई दे रही है। हम पहले वाले लिंक को क्लिक करेंगे। पहले वाले लिंक को क्लिक करने के बाद हम देख पा रहे हैं कि Inkscape का मेन पेज ओपेन हो जाएगा अब इस पेज में हम यह देख पा रहे हैं कि कई तरीके का कि ओपरेटिंग सिस्टम से समबंदित Inkscape दिखा रहा जैसे Linux, Windows और Mac तो हमने Windows को क्लिक किया Windows को क्लिक करने के बाद हम मसीन के टाइप के हिसाब से Inkscape के वर्जन को सेलेक्ट करेंगे जैसे 32-bit या 64-bit तो हमने 64-bit को क्लिक किया 64-bit को क्लिक करने के बाद .exe का एक पेज आएगा जिसको हमने क्लिक किया .exe के पेज को क्लिक करने के बाद हम देख पा रहे हैं कि Inkscape डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है जो कि लेफ्ट साइड में हमें दिखाई दे रहा है डाउनलोड होने के बाद हम इसको सो इन फोल्डर करेंगे Inkscape फाइल को जो डाउनलोड वर्जन है उसको हम डबल क्लिक करेंगे फिर हम इसके नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे नेक्स्ट बटन क्लिक करने के बाद I Agree बटन को क्लिक करेंगे फिर नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे फिर नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे उसके बाद एक बार और नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे इसके बाद हम इंस्टॉल बटन को क्लिक करेंगे तो हमारा Ink Escape का Installation स्टार्ट हो जाएगा हम एक दो सकेंड तक वेट करेंगे Last में हम Run Ink Escape को अगर चेक करेंगे तो Finish करने के बाद Ink Escape हमारा Automatically स्टार्ट हो जाएगा